जय हिंद स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे सारे सब्जेक्ट्स का। एक तरीके से एक ही जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है एक ही वीडियोस में हम लोगों ने ले लिए। तो चलिए शुरू कर देते हैं वैदिक काल से। वैदिक काल का जो समय है वो 1500 से 1000 बीसी के बीच का है। ऋग्वैदिक काल पूर्व वैदिक काल कहलाता है और 1000 से 600 बीसी का काल जो है उत्तर वैदिक काल कहलाता है। वैदिक काल में लोहे का उल्लेख नहीं है, ठीक है। ग्रामीण सभ्यता है, समाज की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती थी? परिवार या कुल कहलाती थी। ग्राम का मुखिया जो होता था वो ग्रामणी कहलाता था। दशार्ह युद्ध रावी नदी के किनारे लड़ा गया था और ध्यातव्य है कि इसमें राजा सुदास की विजय हुई थी। आर्थिक जीवन जो था कृषि व पशुपालन पर निर्भर करता था। कृषि योग्य भूमि को उर्वरा या क्षेत्र कहा जाता था। जो सरस्वती नदी है उसको मातेतमा नदीतमा कहा जाता था। पितृसत्तात्मक समाज था। नियोग प्रथा से जो उत्पन्न सत्तान थी उसको क्या कहा जाता था? क्षेत्रज कहा जाता था। सबसे ज़्यादा उल्लेख सिंधु नदी का हुआ है, गंगा नदी का एक बार, यमुना नदी का तीन बार। प्रमुख देवता जो थे वो इंद्र थे जिनका उल्लेख ढाई सौ बार हुआ है, दो सौ पचास बार, और अग्नि थे जिनका उल्लेख दो सौ बार हुआ है। ये ऋग्वेद की बात हो रही। कुल तैंतीस कोटि यानी तैंतीस प्रकार के देवता थे। वेद की बात अगर करते हैं हम लोग तो ऋग्वेद में एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त थे, दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएँ थीं, दस मंडल थे। तीसरे मंडल के रचयिता कौन है? विश्वामित्र हैं, जिन्होंने गायत्री मंत्र की रचना करी। पुरोहित क्या कहलाते थे? इसके होत्र कहलाते थे। जो दसवां मंडल है वो शूद्रों से संबंधित था। पुरुष सूक्त की रचना भी इसी में करी गई, ठीक है। इसका ब्राह्मण जो है ऐत्रेय कौशिकी था। ऐत्रेय ब्राह्मण में राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया हुआ है। सामवेद संगीत अथवा ज्ञान, इसका अर्थ होता है यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह होता है। इसको गाने वाला क्या कहलाता था? उद्गाता कहलाता था। शाखाएं इसकी कौमथी, राणायनी और जैमिनी थी। ब्राह्मण इसका पंचविषय तांडव ब्राह्मण था। यजुर्वेद ये गद्य और पद्य दोनों में था। इसका ब्राह्मण कौन कहलाता है? शत शतपथ कहलाता है, ठीक है। शतपथ में ही पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा गया है। पुनर्जन्म का वर्णन है, पुरुषमेघ का वर्णन है। इसकी शाखाएं क्या हैं? कृष्ण यजुर्वेद जिसका ब्राह्मण तैत्तिरीय है। शुक्ल यजुर्वेद है ना, जिसकी संहिता क्या है? वात्स्यायनी संहिता है। इसका जो पुरोहित होता था वो अध्वर्य कहलाता था। यजुर्वेद का, का अंतिम भाग जो है ईशोपनिषद था, जिसे हम लोग आध्यात्मिक चिंतन से रिलेट करते हैं। अथर्ववेद विश्वास तथा अंधविश्वास का वर्णन है इसमें। इसका जो ब्राह्मण है बहुत पूछा जाता है, गोपथ ब्राह्मण है। सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है इसमें। परीक्षित को मृत्युलोक का देवता कहा गया है। इसकी शाखाएं पिप्पलाद और शौनक हैं। और जो पुरोहित है यानी कि इसको जो गाने वाला है उसको क्या कहा गया है? ब्रह्मा कहा गया है। उत्तर वैदिक काल में वरुण, इंद्र, इन सबका स्थान किसने ले लिया? प्रजापति ने, विष्णु ने, रुद्र ने, शिव ने ले लिया। पशु बलि की प्रधानता होगी। चार पुरुषार्थ होते थे जिसमें धर्म, अर्थ और काम को त्रिवर्ग में रखा जाता था। मोक्ष जो होता था है ना, वो चौथा पुरुषार्थ माना जाता था। गृह सूत्र में आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन है, सोलह संस्कारों का विवरण है। सभा में महिलाओं की भागीदारी क्या हो गई थी? बंद हो गई थी।
समाज चार वर्णों में बटा हुआ था। लोहे की खोज एक हज़ार बीसी में हुई। कहाँ पर हुई भाई? अतरंजी खेड़ा, एटा, यूपी में, है ना। और इसको क्या कहते थे? कृष्ण अयस कहते थे और तांबा को लौह अयस कहते थे। व्यापार जो है वस्तु विनिमय पर आधारित था। लाल मृदभांड थे यहाँ पर। और वेदांग जो है वो छह भागों में बटा हुआ था। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पारितंत्र के बारे में बात कर लेंगे तो पारितंत्र के दो घटक होते हैं, अजैविक घटक और जैविक घटक। जैविक घटक में उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक आ जाएंगे। अजैविक घटक को तीन पार्ट्स में हम लोग डिवाइड करेंगे, भौतिक घटक, कार्बनिक घटक, अकार्बनिक घटक। भौतिक घटक में प्रकाश, ताप, आर्द्रता, वायुमंडलीय दाब, स्थल आकृति, है ना, वायु, ये सब आ जाएगा। अकार्बनिक में कौन आ जाएगा? कार्बोहाइड्रेट आ जाएगा, जिसमें जिसमें कार्बन मौजूद है, प्रोटीन आ जाएगा, वसा आ जाएगा, ह्यूमस आ जाएगा, यूरिया आ जाएगा। अकार्बनिक में जल, मृदा, वायुमंडलीय गैस, खनिज, चट्टान, तत्व, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। ठीक है, ओके। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं पारिस्थितिकी तंत्र की, है ना, जो भूदृश्य में स्थिति है। तो देखिए जनसंख्या, जनसंख्या के जो कई समूह आएंगे तो वो समुदाय का निर्माण करेंगे। जब कई सारे समुदाय आएंगे तो वो पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करेंगे और कई सारे पारिस्थितिकी तंत्र एक भूदृश्य का निर्माण करते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है। ओके, पारिस्थितिकी तंत्र की बात करें तो तीन तरह के होते हैं, स्थलीय, जलीय और मानवीय। ठीक है, स्थलीय में कौन आ जाएंगे? वन आ जाएगा, घास स्थल आ जाएगा, मरुस्थल आ जाएगा। जलीय में दो पार्ट में डिवाइड होगा, है ना, अलवणी और लवणी। अलवणी में क्या आ जाएंगे? जहाँ पे साल्ट नहीं होता है पानी में, यानी कि तालाब हो गया, झील हो गया, है ना, झरना हो गया। और लवणी में क्या आ जाएंगे? जहाँ पे साल्ट होता है, सागर हो गया, ज्वारनदमुख हो गया, लवण झील हो गया। मानवीय में जो मानव के द्वारा बनाए हुए कृषि कार्य में जो भी प्रयोग होने वाली चीज़ें हैं, खेत हैं, है ना, जल जीवशाला है, अंतरिक्षयान है, ये सारी चीज़ें मानवीय में आ जाएंगे पारिस्थितिकी तंत्र में। पारितंत्र से जो ऊर्जा का प्रवाह होता है तो ऊर्जा का प्रमुख स्रोत कौन है? हमारा सूर्य है। सूर्य से ऊर्जा उत्पादक ग्रहण करते हैं, उत्पादक से प्राथमिक उपभोक्ता, फिर द्वितीयक और फिर तृतीयक उपभोक्ता। इस तरीके से जो खाद्य स्तर है, ठीक है, वो कितने का हो गया? एक, दो, तीन, चार। स्तर कितने हो गए? चार। अगर ये पूछा जाए कि प्रायः खाद्य स्तर कितने स्तरों का होता है, खाद्य श्रृंखला कितने स्तरों की होती है, तो चार। और अधिकतम कितने स्तर की हो सकती है, तो पाँच। यहाँ पे ऊपर वियोजक बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ऊर्जा का प्रवाह अगर देखें तो सूर्य से लेकर तृतीयक तक जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो क्रमशः घटता जाता है और हर स्तर पर नब्बे प्रतिशत का ह्रास हो जाता है, नब्बे प्रतिशत की कमी हो जाती है, यानी कि सिर्फ पहले के स्तर का दस परसेंट ही आगे जा पाता है। लिंडमैन ने ये नियम दिया था।
महात्मा गांधी आ गए, इनके बारे में बात करते हैं तो चंपारण बिहार में 1917 में इन्होंने क्या किया था, पहला सत्याग्रह किया था, भारत में पहला सत्याग्रह किया था। यद्यपि अगर पहला सत्याग्रह पूछा जाए महात्मा गांधी का तो साउथ अफ्रीका में किया था इन्होंने। पंडित राजकुमार शुक्ल ने इनको राजी किया था चंपारण में आने पे। वहाँ पे एक तिनकठिया प्रणाली चल रही थी कि जो तीन बटे बीस भाग है उस पर आप नील की खेती करोगे ही करोगे, है ना। तो उसके विरोध में ये गए थे और कन्विंस भी किया था वहाँ पर। रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसके बाद इसको महात्मा, इनको महात्मा की उपाधि दी थी। जो इसके लिए जाँच समिति बनाई गई थी उसके एफ जी स्लार्ड जो थे वो अध्यक्ष थे और सहयोगी कौन थे? Doctor Rajendra Prasad, J B Kripalani, Mahadev Desai और अनुग्रह नारायण सिंह। इसके बाद देखिए ये क्रम लगाने को कभी-कभी आ जाता है, है ना। तो अहमदाबाद मिल होता है क्योंकि ये फरवरी में होता है, फिर मार्च में खेड़ा आंदोलन होता है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, पहले अहमदाबाद मिल हो जाता है, दोनों 1918 में ही हुए। तो पहली बार भूख हड़ताल इन्होंने कब की? अहमदाबाद मिल हड़ताल में करी। मजदूरों को 35% बोनस की डिमांड थी और वो मिला भी। खेड़ा आंदोलन ये 22 मार्च 1918 को इन्होंने स्टार्ट किया। फसल उस समय नष्ट हो गई थी लेकिन लगान पे सरकार ने कोई भी छूट नहीं दी थी, तो इसके लिए किया था। खिलाफत आंदोलन होता है आपका 1919 में, ठीक है। तो खिलाफत आंदोलन कब होता है आपका? 1919 में। प्रमुख नेता कौन है इसके? मोहम्मद अली और शौकत अली। तुर्की में जो खलीफा पद है उसकी पुनर्स्थापना के लिए किया गया था। अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन जो हुआ था उसके अध्यक्ष कौन? गांधी जी बनाए गए थे। हिंदू मुस्लिम एकता को के स्वर्णिम अवसर के रूप में इन्होंने महात्मा गांधी ने देखा था। यद्यपि जिन्ना ने काफ़ी भर्त्सना करी थी इसमें गांधी के इन्वॉल्व होने की और इनको सचेत भी किया था कि आप ये राजनीति में धार्मिक मामलों को मत लाइए, ठीक है, लेकिन माने नहीं। असहयोग आंदोलन एक अगस्त 1920 को स्टार्ट होता है। गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला जन आंदोलन था ये। दुर्भाग्य ये रहा कि पहले दिन तिलक की मृत्यु हो गई। काशी विद्यापीठ बनारस की स्थापना भी इसी दौरान हुई 1920 में। गांधी द्वारा केसरे हिंद की उपाधि जो है वापस कर दी गई, ठीक है। चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को हुआ। इससे क्षुब्ध होकर गांधी जी ने क्या किया, ये असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक बनाया और नमक कानून को भंग किया। 12 मार्च 1930 को साबरमती से इन्होंने दांडी मार्च स्टार्ट किया था 78 अनुयायियों के साथ, कहीं कहीं पे 80 अनुयायी भी दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसी दौरान एक घटना हुई थी, धरसना नमक गोदाम पर हमला हुआ था। तो वेब मिलर जो अमेरिका का पत्रकार था उसने इसका काफ़ी सजीव वर्णन भी किया हुआ है, ठीक है। तो अब चूँकि 12 मार्च 1930 को दांडी यात्रा स्टार्ट हुई थी, तो अभी 12 मार्च उन्नीस सौ, दो हज़ार इक्कीस से क्या हुआ है कि जो 75 वर्ष जो स्वतंत्रता के हो गए हैं तो एक उत्सव चल रहा है, है ना, स्वतंत्रता उत्सव चल रहा है, तो वो 12 मार्च 2021 से ही स्टार्ट किया गया है, याद रखिएगा।
भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू होता है, करो या मरो का नारा दिया था। इसके तहत इनको जब गिरफ्तार किया गया तो वो ऑपरेशन रूबी खान, रूबिकॉन कहलाया। आगा खां पैलेस में इनको रखा गया था। समानांतर सरकारों की स्थापना भी हुई इस असहयोग, इस भारत छोड़ो आंदोलन में। बलिया में जो संयुक्त प्रांत का बलिया था वहाँ बनती है जातीय सरकार बनी मिदनापुर बंगाल में, और महाराष्ट्र के सतारा में भी सरकार बनी। अनुच्छेद 21 की बात कर लेते हैं। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार होता है। अगर अनुच्छेद उन्नीस एक का डी यानी कि जो आवाज संचरण होता है और 21 को कंबाइंड कर लें हम लोग तो एकांतता का अधिकार मिलता है। किसका अधिकार मिलता है? एकांतता का अधिकार मिलता है। तो इसको लेने के लिए गोविंद जी एक थे तो मध्य प्रदेश राज्य के विरुद्ध और खड़क सिंह उत्तर प्रदेश राज्य के विरुद्ध इन्होंने केस दायर किया तो उसमें ये निर्णय दिया गया था। प्रमुख वाद और कौन कौन से हैं? ए के गोपालन वर्सेस मद्रास 1950 में, मेनका गांधी वर्सेस भारत संघ उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था, है ना। तो प्राण व दैहिक स्वतंत्रता की उचित व न्यायपूर्ण मामले पर के आधार पर रोक भी लगाई जा सकती थी, ऐसा निर्णय दिया था। इसके अलावा क्या है, 19 और 21 को अगर मिला दिया जाए तो जीवन साथी चुनने का अधिकार बन जाता है, गरिमापूर्ण ढंग से मृत्यु का अधिकार मिल जाता है। ये एनजीओ कॉमन कॉज की याचिका पे था इसको। शीघ्र विचारण की है, एकांत कारावास के विरुद्ध, बेड़ी हथकड़ी के विरुद्ध, फांसी में विलंब के विरुद्ध, अच्छी सड़कों का अधिकार है ना, प्रतिष्ठा का अधिकार, अभिरक्षा में हिंसा के विरुद्ध अधिकार, कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न के विरुद्ध अधिकार, स्वच्छ पर्यावरण, जीवन रक्षा का अधिकार, निजता का अधिकार, स्वास्थ्य का अधिकार, सूचना का अधिकार, ठीक है, विदेश यात्रा का अधिकार, राज्य के बाहर ना जाने का अधिकार, आश्रय का अधिकार, निःशुल्क कानूनी अधिकार, ये सारे अधिकार अनुच्छेद 21 तक आते हैं। ठीक है, बात करेंगे हम लोग भाग चार के जो अनुच्छेद 45 है ना, तो उसमें अनुच्छेद चौदह सॉरी चौदह वर्ष तक के उम्र के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रोवाइड कराने का एक प्रोविज़न रखा गया है। ये संविधान संशोधन जो छियासीवां था 2002 में किया गया, उसके तहत ही लाया गया और इसी के तहत ही 21 का जोड़ा गया, जिसमें था 6 से 14 वर्ष तक निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा जीवन के अधिकार में जोड़ी गई और इक्यावन का में ग्यारहवां मूल कर्तव्य भी जोड़ा गया। कुछ रोग हैं, है ना, और उनके कारक हैं, वाहक हैं। <clears throat> तो डेंगू हड्डी तोड़ ज्वर भी कहते हैं, विषाणु कारक होता है, एडिज एजिप्टी क्यूलेस कैफिलिस ये इसका वाहक होता है। येलो फीवर का विषाणु कारण होता है एडिज एलोप्सिस एडिज एजिप्टी इसके वाहक होते हैं। जापानी एन्सेफेलाइटिस इसका भी कारक विषाणु होता है, क्यूलेस ट्रिटिनियोरिंकस इसका वाहक होता है। मलेरिया प्रोटोजोआ जो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ होता है उससे ये फैलता है। मादा एनिफिलीज जो मच्छर होती है वो इसकी वाहक होती है। काला अजार ये भी प्रोटोजोआ से होता है, लिशमैनिया नामक एक प्रोटोजोआ होता है, ठीक है। फ्लेबोटोमास जो सैंड फ्लाई होती है उसकी वजह से काला अजार फैलता है। निद्रा रोग ट्रिपेनोसोमा इसका परजीवी होता है जिसके कारण ये होता है। जो सीसी मक्खी होती है ग्लोसिना उसकी वजह से ये होता है, ठीक है।
जो हाथी पाँव रोग होता है वो बुचेरिया बैकोफ्रेक्टी से जो निमेटोड होता है ना, तो उसकी वजह से होता है। एनाफ्लीज क्यूलेस और एडीज़ मच्छर जो है इसके वाहक होते हैं। रेबीज़ ये विषाणु से होता है, कुत्ता, चमगादड़, लोमड़ी, रैकून, ये सब इसके क्या होते हैं जो वाहक होते हैं। चिकनगुनिया ये भी विषाणु से होता है, ठीक है, एडीज़ एजिप्टी, एडीज़ एल्बोपिक्टस इसके वाहक होते हैं। प्लेग जो है जीवाणु से होता है, यर्सिनिया पेस्टिस या पास्चुरेला पेस्टिस, ठीक है, ये नाम होता है इसका। चूहे पे जो पिस्सू पाए जाते हैं वो इसके वाहक होते हैं। निपाह भी एक वायरस है, चमगादड़ से होता है और सुअर से होता है। दिल्ली सल्तनत की बात कर लेते हैं, है ना, तो यहाँ पे वंश दिए हुए हैं, इनका पीरियड, टाइम पीरियड दिया हुआ है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है आपका। तो मामलूक वंश, गुलाबी वंश, गुलाम वंश, सॉरी इल्बरी वंश, ये 1206 से 1290 तक रहा। खिलजी वंश 1290 से 1320 तक रहा। तुगलक वंश 1320 से 1414 तक रहा। सैयद वंश 1414 से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक रहा और लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से 1526 तक रहा। ये टाइम पीरियड आपको याद रहेगा। तो इसमें पूछा जाता है कि सबसे अधिक समय तक राज किसने किया दिल्ली सल्तनत में, तो तुगलक वंश ने किया। सबसे कम समय तक किसने राज किया, तो वो आपका खिलजी वंश है, तीस वर्ष, ठीक है, ओके। तो दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत में ऐबक के बारे में बात कर लेते हैं। 1206 से 1210 तक रहा। पहला तुर्क सुल्तान था। लाहौर इसने राजधानी बनाई थी। संरक्षण इसने हसन निज़ामी फ़खर मुदब्बिर को दिया था, हसन निज़ामी को, फ़खर मुदब्बिर को। कुतुब मीनार का निर्माण इसने बख्तियार काकी की याद में शुरू कराया। इसके बाद आराम शाह बना। आराम शाह को हरा कर बारह सौ दस में गद्दी पर बैठ जाता है इल्तुतमिश, जो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। पूर्व में ये क्या था, बदायूं का गवर्नर था। अब्बासी खलीफा से इसको मान्यता मिली थी। तुर्कान चहलगानी की स्थापना इसने करी थी। राजधानी लाहौर से इसने दिल्ली स्थानांतरित कर ली थी। इक्ता शासन प्रणाली इसने प्रारंभ करी थी। 175 ग्रेन का चांदी का टंका इसने चलाया था। तांबे का जीतल भी इसने चलाया था। इसके बाद रुकनुद्दीन फिरोज शाह गद्दी पर बैठता है। इसके समय में जो सत्ता थी इसकी माता शाह तुर्कान के हाथ में थी, है ना। फिर रजिया गद्दी पर बैठती है बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस। दिल्ली की जनता ने पहली बार उत्तराधिकार के प्रश्न में स्वयं निर्णय लिया, है ना। और अमीर अखूर रजिया ने नियुक्त किया था जमालुद्दीन अमालुद्दीन याकूत को, और तूतनिया से इसने विवाह किया था। इसके बाद मुइजुद्दीन बहराम शाह गद्दी पर बैठता है बारह सौ छियालीस से बारह सौ बयालीस तक। नायब मामलिकात, ठीक है, एक नया पद हुआ, इसको सृजित किया और ऐतगीन जो है ये पहली बार इस पद पर बैठने वाला व्यक्ति बना। उसके बाद जो मुइजुद्दीन बहराम शाह के बाद अज़ाउद्दीन मसूद शाह गद्दी पर बैठता है। And after that Nasiruddin Mahmud बारह सौ छियालीस से बारह सौ पैंसठ तक ये गद्दी पर बैठता है, ठीक है। नासिरुद्दीन महमूद को जो समर्पित किताब है वो तबकात नासरी है, है ना, जो मिनहाजुद्दीन सिराज ने लिखी है। किसने लिखी? मिनहाजुद्दीन सिराज ने लिखी हुई है, ठीक है। नासिरुद्दीन महमूद के बाद शासक बनता है बलबन, है ना। बलबन ने क्या किया, बारह सौ पैंसठ से बारह सौ सतासी तक ये गद्दी पे बैठा रहा। रक्त और लौह की नीति अपनाई। स्वयं को ये अफरासियाब वंश का कहता था। गुप्तचर तथा सैन्य विभाग की भी इसने स्थापना करी। दीवान अर्ज की स्थापना करी। कुछ ईरानी प्रथाएं भी इसने चालू करी, जैसे सिजदा हो गया, पैबोस हो गया, नौरोज़ हो गया, ठीक है। चालीसा दल का इसने दमन किया हुआ था। और ये जो था ससुर था किसका, नासिरुद्दीन महमूद का। जलालुद्दीन खिलजी के बारे में बात कर लेते हैं तो पहला ऐसा शासक है ना, जलालुद्दीन खिलजी पहला ऐसा मध्यकालीन शासक जिसने सल्तनत काल का शासक जिसने नहर खुदवाई थी, ठीक है। अगर पहले शासक की बात करी जाती तो अशोक के समय में झील वगैरह का निर्माण हो चुका था, लेकिन मध्यकालीन शासक में पहला कौन था, जलालुद्दीन खिलजी था। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी बैठता है तो इसका पहला सैन्य अभियान गुजरात में होता है। और यहीं में जब इसने गुजरात विजय करता है तो कैम्बे से मलिक काफूर को ही खरीदता है। इसने राजधानी जो इसके समय में अलाउद्दीन खिलजी के समय में थी, राजधानी किसमें सीरी से देवगिरी को ट्रांसफ़र करी गई थी। तो अगर राजधानी का क्रम आता है कि पूछा जाए कि मध्यकालीन भारत में भाई राजधानी का क्रम क्या रहा था, तो सबसे पहले लाहौर जो ऐबक के समय में थी, फिर दिल्ली स्थानांतरित करी गई थी, ठीक है, इल्तुतमिश ने। उसके बाद सीरी बनी थी एंड then Devgiri बनी थी, ठीक है। ये बना था, ये क्रम था। दक्षिण भारत में अभियान इसने चलाया, सीरी इसने राजधानी बनाई। सीरी राजधानी किसने बनाई, अलाउद्दीन खिलजी ने बनाई। सिकंदर द्वितीय की उपाधि इसने धारण करी, सिकंदर सानी की उपाधि इसे कहते हैं। बाजार नियंत्रण व्यवस्था की स्थापना करी, घरी कर चरी कर को लागू कराया, अलाई दरवाजे का निर्माण कराया इसने। तेरह सौ तीन में जो रतन सिंह था, है ना, चित्तौड़ का राजा, उसको इसने हराया। सबसे पहले जौहर किसने देखा, तो अमीर खुसरो ने देखा था, ठीक है। इसके बाद गयासुद्दीन तुगलक आ जाते हैं। तो गयासुद्दीन तुगलक के बाद मोहम्मद बिन तुगलक, जो जौना खां जिसका नाम होता है, वो गद्दी पर बैठता है। इसके समय में इब्न बतूता आता है, जिसको दिल्ली का काजी बना दिया जाता है। इसी के शासन में पूछा जाए मध्यकाल में किसके शासन में सर्वाधिक विद्रोह हुए, तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासन में सर्वाधिक विद्रोह होते हैं। इसने देवगिरी को राजधानी बनाया, सांकेतिक मुद्रा जारी करी, कुराचिल अभियान चलाया, दोआब में कर वृद्धि करी। होली में इसने भाग लेने वाला ये पहला शासक था। थट्टा सिंध में तेरह सौ इक्यावन को इसकी मृत्यु हो जाती है। फिरोज शाह तुगलक इसके बाद गद्दी पर बैठता है। फुतुहाते फिरोज शाही स्वयं इसने अपनी एक आत्मकथा लिखी थी। इसके अलावा इसने हिसार फिरोजा, जौनपुर, फिरोजाबाद इन सब नगरों की स्थापना करी थी। ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला ये पहला शासक था। सिंचाई कर इसने लगाया जो हक शर्ब कहलाता था, एक बटे दस भाग था। तीन सौ तक नवीन नगरों का निर्माण इसने कराया। शशगानी एक सिक्का चलाया, शबगानी एक सिक्का सिक्का चलाया इसने। दीवान खैरात की स्थापना करी, दीवान बंदगान की स्थापना करी, शाही अस्पताल बनवाया, रोज़गार दफ्तर भी बनवाया, इतना सब कुछ किया, लेकिन रिश्वतखोरी को बढ़ावा भी साथ ही में दिया। कुछ गवर्नर जनरल है इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। वारन हेस्टिंग्स सत्रह सौ बहत्तर में इनके समय में बंगाल में द्वैत शासन का अंत होता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त करने वाला ये था गवर्नर जनरल। लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अट्ठानवे में सहायक संधि इसके समय में आई थी। विलियम बेंटिक, यह सहायक संधि का ये पैरोकार था। विलियम बेंटिक अठारह सौ उनतीस, तो अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिक ने सती प्रथा पर रोक लगाई। रिपन अठारह सौ बयासी में स्थानीय स्वशासन के जन्मदाता कहा जाता है। डफरिन अठारह सौ पचासी में तो कांग्रेस की ये स्थापना में मदद करता है, या कांग्रेस की स्थापना के समय डफरिन वायसराय था हमारा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद बारे में बात कर लेते हैं। इस समय वायसराय कौन था? कैनिंग था। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कौन थे? विस्कार्ड पम्स्टन थे। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर मंगल पांडे, बैरकपुर से मंगल पांडे ने इसको स्टार्ट किया था, है ना। एक विद्रोह किया था कि वो, वो जो कारतूस होते हैं उसको दांत से काटने के लिए मना किया था, उसके अगेंस्ट में किया था। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर मंगल पांडे ने बाद में इनको फांसी हो गई थी। दस मई से अगर वास्तविक देखा जाए क्रांति कहाँ से चालू होती तो मेरठ से दस मई को। नेतृत्वकर्ता कौन कौन थे? <clears throat> बरेली में खान बहादुर खान थे, जिसको जफर ने वायसराय बना दिया था, बहादुर शाह जफर ने। रानी लक्ष्मीबाई झांसी से थी, लखनऊ से बेगम हज़रत महल थी। अच्छा, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में कुछ देख लेते हैं। इनका जन्म वाराणसी में हुआ। झांसी के राजा गंगाधर राव की ये विधवा थी। डलहौजी ने अठारह सौ तिरपन में व्यपगत सिद्धांत के अनुसार इनका राज्य हड़प लिया था, ठीक है, जिसके कारण ये इन्होंने इस क्रांति में भाग लिया। जनरल हीरोज ने इनकी, इनको मारा था, ठीक है। लखनऊ में बेगम हजरत महल, तो ब्रिजेश कादिर को इन्होंने नवाब घोषित किया। कैम्बेल ने गोरखा रेजिमेंट की मदद से इस पर लखनऊ पर अधिकार कर लिया था। कानपुर में नाना साहब थे, <clears throat> इन्होंने कमांडर इन चीफ किसको बनाया? तात्या टोपे को बनाया। तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग, ठीक है। इनका एक मित्र था मान सिंह, तो धोखे से उसने इनको पकड़वा दिया। इलाहाबाद में मौलवी लियाकत अली ने किया था। इनके सलाहकार कौन थे? अजीमुल्ला खां थे, ठीक है। जनरल नील ने इलाहाबाद में विद्रोह को समाप्त किया था। असम में दीवान मनीराम दत्त थे, फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला शाह थे, पचास हज़ार के नाम था उस समय इनके ऊपर। बिहार में जगदीश में बाबू कुंवर सिंह सबसे ज़्यादा उम्र के और सबसे वीर, अगर देखा जाए तो अस्सी वर्ष की उम्र में भी इन्होंने एक हाथ कटने के बावजूद तक ये लड़ते रहे थे, ठीक है। तो इट्स बुक्स देख लेते हैं हम लोग। तो the Indian war of independence, ये विनायक दामोदर सावरकर की किताब है, अठारह सत्तावन, सुरेंद्रनाथ सेन की पुस्तक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और the sepoy mutiny and rebellion of 1857, ये आर सी मजूमदार ने लिखी थी। ये तीनों बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
हाँ, भूगोल पे आ जाते हैं तो मानसून, तो अरबी शब्द मौसम से ये मानसून लिया गया। प्रदेश में प्रवाहित होने वाली वैसी हवाएँ जिनकी दिशा में वर्ष में दो बार पूर्ण परिवर्तन होता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं हम लोग? मानसून कहते हैं, ठीक है। तो मानसून की देखिए संकल्पना दो तरीके की होती है, एक तापीय संकल्पना होती है और एक हवाओं का संवहन होता है। तो तापीय संकल्पना के बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आप याद रखिए कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवाएँ चलती हैं, ठीक है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर हवाएँ चलेंगी and P is proportional to one upon T, यानी कि ताप ज़्यादा होगा तो प्रेशर कम होगा, ठीक है। तो अब देखिए ये आपका सूर्य है, है ना, तो सूर्य से ये बादल है, तो यहाँ से सौर विकिरण आया तो बादलों में सौर विकिरण हुआ और ये जल इकट्ठा किए हुए हैं, तो क्या होता है यहाँ पे वर्षा होती है। तो ठंडे महासागरीय क्षेत्रों में, है ना, तो देखिए ठंडे महासागरीय क्षेत्र में टेम्परेचर कम हुआ तो प्रेशर क्या हुआ, हाई हुआ, तो हाई प्रेशर से ये हवाएँ ऊपर की ओर उठती हैं और यहाँ पर मानसूनी पवनों में बदल जाती हैं। तो जाहिर सी बात है गर्म स्थलीय भाग में यहाँ पे क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा तो प्रेशर क्या होगा हमारा, लो होगा। तो ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर मूव करती हैं और बादल बीच में आ जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर वर्षा होती है, ठीक है। तो पर्वत आ जाते हैं, जैसे पर्वत ही इनका रास्ता रोक लेते हैं, जिससे ये रुक कर वर्षा कर देती हैं, ठीक है। ये हवाओं का संवहन देख लेते हैं। महासागर ये स्थलीय भाग है, है ना, ये हिमालय है, मान लो उसके पीछे ये तिब्बत है। तो यहाँ पर जब हाई प्रेशर रहता है तो हाई प्रेशर से ये निकल के गई और यहाँ लो प्रेशर पर आ गई और यहाँ पर चूँकि हिमालय आ गया, हिमालय ने रास्ता रोक लिया और यहाँ पर इन्होंने वर्षा कर दी, ठीक है। इसके जस्ट पीछे जो भाग होता है तिब्बत का रहता है, जहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है, इसीलिए अगर शुष्क क्षेत्र की बात करते हैं तो लद्दाख हमारा काफ़ी शुष्क क्षेत्र है। आई सी टी जेड क्या होता है? आई सी टी जेड स्थानांतरण होता है। देखिए ये ज़ीरो डिग्री पे ये कर्क रेखा है साढ़े तेईस डिग्री उत्तर और दक्षिण में मकर रेखा है, ठीक है। तो जब सूर्य उत्तरायण होता है तो ये कर्क रेखा की स्थिति है और जब दक्षिणायन होता है तो ये मकर रेखा की स्थिति, यानी कि इस पर लंबवत चमकता है। तो दक्षिणी दोलन की बात कर लें, दक्षिणी दोलन क्या होता है? उष्णकटिबंधीय जो क्षेत्र है उसमें पूर्वी तथा पश्चिमी जो प्रशांत महासागर है उसमें हाई प्रेशर और लो, यानी कि पूर्वी में कौन सा प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा, और पश्चिमी प्रशांत महासागर में कौन सा प्रेशर होगा, लो प्रेशर होगा। उसके कारण कुछ परिवर्तन होते हैं जिसे हम लोग दक्षिणी दोलन कहते हैं। तो इसकी दो अवस्थाएँ होती हैं, एक हाई फेज होता है, एक लो फेज होता है। तो हाई फेज को हम लोग क्या कहते हैं, ला नीना कहते हैं। क्या कहते हैं, ला नीना कहते हैं। और लो फेज को क्या कहते हैं हम लोग, एल नीनो कहते हैं। एल नीनो यानी कि शिशु यीशु, ठीक है। तो पेरू तट के समीप ये गर्म जलधारा एल नीनो होती है और एल नीनो की छोटी बहन ला नीना को कहा जाता है। इनका प्रभाव क्या होता है, तो एल नीनो पश्चिमी, यहाँ पे याद रखिएगा एल नीनो पश्चिमी प्रशांत महासागर और एल नीनो पूर्वी प्रशांत महासागर, ठीक है। तो एल नीनो, ठीक है, तो लेफ्ट यानी कि लेफ्ट में अपना पश्चिम आ जाएगा, ऐसे याद रखो। तो पश्चिम प्रशांत महासागर का उष्मन यहाँ पे होता है और एल नीनो से जो होता है ये ला, एल नीनो से पूर्वी प्रशांत महासागर का उष्मन होता है, ठीक है। तो ला लीना से पश्चिमी और एल नीनो से पूर्वी, ठीक है। और इसके कारण क्या होगा भाई, अब जब पश्चिमी प्रशांत महासागर में उष्मन हुआ तो हिंद महासागर में कैसा मौसम आ जाएगा, आर्द्र मौसम आ जाएगा। और जब पूर्वी प्रशांत महासागर का उष्मन होगा तो हिंद महासागर में कैसा मौसम होगा, शुष्क मौसम होगा, ठीक है। जब आर्द्र मौसम होगा तो वर्षा कैसी होगी, अधिक मानसूनी होगी। जब शुष्क मौसम होगा तो वर्षा कैसी होगी, कमजोर मानसूनी होगी, ठीक है। तो एल नीनो के कारण मानसून कैसा रहता है, कमजोर रहता है, और ला नीना के कारण मानसून कैसा रहता है, मजबूत रहता है। भारत में मानसूनी वर्षा दो माध्यम से आती है, दक्षिण पश्चिमी मानसून और उत्तर पूर्वी मानसून। तो ग्रीष्म ऋतु की स्थिति ये है और शीत ऋतु की स्थिति हमारी ये है। देखिए ग्रीष्म ऋतु में क्या होता है, आ, <clears throat> मानसून यहाँ से है, देखिए, है ना। तो यहाँ आप चूँकि ये किसमें है आपका, उत्तरी गोलार्ध में है, तो दक्षिणी गोलार्ध में टेम्परेचर कम होता है, ठीक है। तो वहाँ से हमारा हाई प्रेशर बनता है, हाई प्रेशर से ये लो प्रेशर की ओर आती है और इस तरीके से यहाँ पर अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है। एक पार्ट हमारा ये बन जाएगा, एक पार्ट हमारा ये बन जाएगा, और फिर यहाँ से होते हुए यहाँ पर वर्षा करेगी, ठीक है। तो अब चूंकि ये कैसे आ रही है, दक्षिण से कहाँ जा रही है, पश्चिम, ठीक है। तो दक्षिण से ये जो पश्चिम जाएगी, इस वजह से ये मानसून देखो यहाँ दक्षिण से आया और फिर ये पश्चिम में आके फिर इधर जा रहा है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, ये ग्रीष्म ऋतु का मानसून होगा। और शीत ऋतु में क्या होगी, अब यही मानसून वापस लौटेगा। क्या करेगा, मानसून वापस लौटेगा, तो इसे हम लोग क्या कहेंगे, उत्तर पूर्व। उत्तर से आया, उत्तर से फिर किधर की ओर मूव कर रहा है, पूर्व की ओर, इसे हम लोग कहेंगे पूर्व, उत्तर पूर्वी मानसून, जो शीत ऋतु में होता है। इस समय जो जैसे इस समय जाड़ा चल रहा था, इस समय जो बारिश हो रही है वो उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से, ठीक है। तो ये देखिए दो हमने बताया भी कि दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। तो अरब सागर में पश्चिम तटीय मैदान सह्याद्रि की पश्चिमी ढाल में वर्षा करेगा, मुंबई में वर्षा करेगा, मध्य भारत में वर्षा करेगा, छोटा नागपुर पठार में वर्षा करेगा, सौराष्ट्र कच्छ, पश्चिमी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी हिमालय, इन सब में अरब सागर की वजह से होता है। बंगाल की खाड़ी की वजह से क्या होता है, ये मानसून अराकान योमा से टकरा जाता है, ठीक है। टकराने के कारण, है ना, यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग एक बार, यहाँ पे देखो अराकान योमा से ये टकरा जाएगा और टकराने के कारण ये वापस इधर आ जाएगा, यानी कि जो हमारा उत्तर का मैदान है, गंगा मैदान है ना, पंजाब तक, वहाँ पे वर्षा करेगा। उत्तर पूर्वी भारत में ये वर्षा करेगा बंगाल की खाड़ी के थ्रू। बाकी सब जगह कहाँ से होगा, अरब सागर से होगा। आगमन देख लेते हैं भाई। तो आई सी टी जेड जो जुलाई में बनता है तो 20 डिग्री से 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश ये आई सी टी जेड में होता है। यहाँ पे मानसून का आगमन 1 जून को केरल में होता है। फिर दक्षिण पश्चिम मानसून जो है हमारा दो पार्ट में बट गया, अरब बंगाल खाड़ी, अरब से व्यापारिक पवनें दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व में चलेंगे इस तरीके से, <coughs> और बंगाल की खाड़ी की ओर होगा।
तो ये तो आना हुआ, लौटना क्या हुआ? जो आई सी टी जेड वहाँ पे क्या बनना था, अब सब उल्टा हो जाएगा, है ना। वहाँ पे उत्तरी गोलार्ध था, यहाँ पे क्या था, दक्षिणी गोलार्ध हो गया, ठीक है। अब मानसून लौट रहा है, वहाँ पे क्या था, दक्षिण पश्चिम था, अब ये उत्तर पश्चिम हो जाएगा, उत्तर पूर्व हो जाएगा, ठीक है। तो प्रभाव क्या होता है, व्यापारिक पवन। अब देखो वहाँ पर दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व व्यापारिक पवनें चल रही थी, चल रही थी। अब यहाँ क्या चलेंगी, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, ठीक है, उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम व्यापारिक पवनें चलेंगे। स्थल में हाई प्रेशर हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर हो जाएगा। जब बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर होगा, जैसे अभी हम लोग देख रहे हैं, तो क्या होगा, उष्णकटिबंधीय चक्रवात चलने लगेंगे। और सबसे ज़्यादा ये पूछा जाता है कि लौटते हुए मानसून से सबसे ज़्यादा वर्षा कौन प्राप्त करता है, तो वो तमिलनाडु प्राप्त करता है। वायुमंडल की परतें देख लेते हैं हम लोग भाई। क्षोभ मंडल, फिर ओजोन परत आ जाएगी, फिर समता क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल आ जाएगी जिसमें ओजोन परत होती है, फिर मध्य मंडल, आयनन मंडल और वायुमंडल। ज़ीरो से आठ किलोमीटर तक के बीच में ये हमारी जो है मौसमी क्रियाएं सब हुआ करती हैं। अगर पूरा विस्तार देखें तो आठ से, ये ज़ीरो से अट्ठारह किलोमीटर तक है और ऊंचाई के साथ यहाँ पे तापमान कम होता रहता है, माइनस एट्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। अगर हम स्थल से विस्तार देखें ओजोन परत का तो पचास किलोमीटर तक, कितने किलोमीटर तक है, पचास किलोमीटर। पाई कितनी रेंज में जाती है, लगभग बीस से पचास किलोमीटर के बीच में। उसके बाद मध्य मंडल आ जाता है, है ना, यहाँ पे ऊंचाई के साथ यहाँ भी ताप घटता है, अस्सी किलोमीटर तक, पचास से अस्सी किलोमीटर तक के बीच में रहता है। और अस्सी किलोमीटर से छः सौ चालीस किलोमीटर के बीच में हमारा कौन होता है, आयन मंडल होता है। इसमें उल्टा हो जाता है, है ना, ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होने लगती है। और जो वायुमंडल होता है, है ना, वहाँ पर तापमान एक हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो जाता है। जो वायुमंडल है उसी में हमारे ये लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर के ऊपर है ना, तो वो हमारे संचार उपग्रह स्थापित किए जाते हैं। जो आयन मंडल होता है वहाँ से रेडियो तरंगें परावर्तित हो सकती हैं। जो उल्का पिंड वगैरह गिरने की घटना होती है वो मध्य मंडल में होती है। ओजोन लेयर हमारी समताप मंडल में होती है। और ये जो क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच का रेंज है, है ना, तो वायुयान चलाने के लिए यहाँ पे उत्कृष्ट दशाएं पाई जाती हैं। मौसमी क्रियाएं क्षोभ मंडल में होंगी, कहाँ होंगी, क्षोभ मंडल में होंगी मौसमी क्रियाएं। तो ऊंचाई के साथ एक किलोमीटर पर साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड की दर से कमी आती है तापमान में। आयन मंडल में विद्युत आवेशित कण रेडियो तरंगों को भूपृष्ठ पर परावर्तित कर सकती हैं, यानी कि आयन मंडल पे ही बेतार संचार संभव होता है। और यहीं पे अरोरा बोरियलिस और अरोरा ऑस्ट्रेलिस की घटनाएं घटती हैं। समताप मंडल में ओजोन का संकेंद्रण होता है बीस से पैंतीस किलोमीटर तक में, इसमें जलवाष्प काफ़ी कम होती है, इसीलिए समताप मंडल में मौसमी घटनाएं ना के बराबर होती हैं। तो व्यावसायिक जो जेट उड़ानें होती हैं यहाँ पर करी जा सकती हैं ईजी वे में। क्षोभ मंडल देखा हमने, समताप मंडल देखा, मध्य मंडल देखा, ताप मंडल देखा। तो क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच में ट्रोपोपॉज एरिया होता है, मध्य मंडल और समताप मंडल के बीच में स्ट्रेटोपॉज होता है, और ताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में मेसोपॉज होता है।
कुछ नगर है नदियों के किनारे, तो टेम्स नदी किनारे लंदन है, सेल नदी किनारे एंटवर्प है, राइन नदी किनारे रॉटरडैम है, इल्वे नदी किनारे हैमबर्ग है, सीन नदी किनारे पेरिस है, पोटोमैक नदी किनारे वाशिंगटन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पोटोमैक नदी किनारे वाशिंगटन है, नील नदी किनारे खार्तूम है, मिस्र देश का एक शहर है, हडसन नदी किनारे न्यूयॉर्क है, बर्लिन स्प्री नदी के किनारे, बर्लिन किस नदी के किनारे है? स्प्री नदी के किनारे, ठीक है, ओके। <clears throat> कुछ चक्रवात हैं, उनके स्थानीय नाम देख लेते हैं। तो विली विली है ना, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, विली विली ये चक्रवात का नाम ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। हरिकेन को यूएसए में हरिकेन कहते हैं चक्रवातों को। टाइफून चीन में आता है, है ना, टाइफून क्या होता है, चीन में आता है। बागियो ये फिलीपींस में कहलाता, बागियो फिलीपींस में कहलाता। चक्रवात तो हिंदी नाम है तो भारत में ही होता है। और कैरेबियन सागर और अमेरिकी क्षेत्र जो होते हैं वहाँ पे टार्नेडो, वहाँ पे क्या होता है, टार्नेडो होता है, ठीक है। तो ये चक्रवात उनके स्थानीय नाम हो गए, ठीक है। Willy Willy Australia, hurricane USA, typhoon चीन, बागियो फिलीपींस, चक्रवात भारत, टार्नेडो कैरेबियन सागर और अमेरिकी क्षेत्र। कुछ पार्टी संस्थाएँ हैं। बंग भाषा प्रकाशिका ये 1836 में बनी, ये क्रम लगाने को आ जाता है कभी कभी। लैंड होल्डर सोसाइटी बहुत इंपॉर्टेंट है, 1838 में इसका निर्माण होता है। बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 में, वेद समाज 1864 में, जो सीपीआई है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया 1920 में इसकी स्थापना होती है। और एआईएडीएमके की स्थापना कब होती है? 1972 में होती है। कुछ उपनाम देख लेते हैं। तो लोकहितवादी गोपाल हरि देशमुख का उपनाम था। One man boundary force Mountbatten ने महात्मा गांधी को कहा था। विंस्टन चर्चिल ने अर्धनग्न फकीर महात्मा गांधी कहा था। साहिब आलम बहादुर ये बहादुर शाह जफर ने बख्त खान को कहा था। सामवाद का उच्चतम पुजारी नेहरू को कहा जाता था। गुरुदेव टैगोर की उपाधि थी। देश नायक, बहुत इंपॉर्टेंट, देश नायक कंफ्यूज मत होइएगा, सुभाष चंद्र बोस की है, लोकमान्य तिलक की है, लोकनायक जयप्रकाश नारायण की उपाधि है। घास के मैदान देख लेते हैं। तो घास के मैदान दो तरीके के होते हैं, एक उष्णकटिबंधीय होता है। उष्णकटिबंधीय ऐसे जो भूमध्य रेखा जो होती है उसके 10 डिग्री से 25 डिग्री के बीच में होते हैं, और उष्णकटिबंधीय क्या 30 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में होते हैं, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय और शीतोष्णकटिबंधीय ये दो घास के मैदान होते हैं। ये भी विस्तार भी याद रखिएगा, 10 से 25 डिग्री और 30 से 45 डिग्री। तो सवाना ये अफ्रीका में कहे जाते हैं, लानोज ये वेनेजुएला में कहे जाते हैं, कैंपास ये ब्राज़ील, अर्जेंटीना, पराग्वे, उरुग्वे में कहे जाते हैं। और अगर पंपास कहें तो Pampas Brazil, Argentina, Paraguay, Uruguay कौन से उष्णकटिबंधीय, और पंपास ये कहलाते हैं इन्हीं इन्हीं जगहों पे शीतोष्णकटिबंधीय घास के, ठीक है।
पार्कलैंड ये उष्णकटिबंधीय है दक्षिण अफ्रीका में, और सो सेलवास ये अमेजन बेसिस में, बेसिन में है ना। तो ये सब उष्णकटिबंधीय हैं, इतने नाम पर्याप्त हैं। सवाना, लानोस, कंपास, पार्कलैंड और सेलवास, ठीक है। प्रेरी ये अमेरिका में, अमेरिका में होता है, ठीक है। प्रेरी को क्या अमेरिका में कहते हैं। पंपास अर्जेंटीना, ये सब शीतोष्णकटिबंधीय हैं, अर्जेंटीना, उरुग्वे, ब्राज़ील। स्टेपीज ये यूरिया, यूरेशिया है ना, यूरोप, तो पश्चिम यूरोप और मध्य एशिया में, तो यहाँ पे स्टेपीज कहलाए जाएंगे। वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में। डाउन्स ऑस्ट्रेलिया तो नीचे की तरफ है, तो डाउन, तो डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में। चलिए यहाँ पे एक गौर कर लेते हैं, ये भारत का नक्शा है, है ना। तो कुछ पठार है, यहाँ पे हमारा लद्दाख पठार पड़ेगा, ये मालवा का पठार है। मालवा के पठार के उत्तर में बड़ा करके देखते हैं हम लोग, तो मालवा के पठार के उत्तर में क्या है, अरावली है, दक्षिण में विंध्य है और पूर्व में क्या है, बुंदेलखंड है, ठीक है। यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार आ गया। छोटा नागपुर का पठार किन नदी के द्वारा अपवाहित होता है, तो दामोदर नदी के द्वारा अपवाहित होता है। यहाँ पे मेघालय है, तो भ्रंशन के कारण जो मालदा गैप से ये पृथक हो गया है ना, तो जो पृथक होता है दक्षिण उससे जो गोंडवाना लैंड से, वो मालदा गैप के कारण पृथक होता है, भ्रंशन के कारण। यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा है ये, ये एक ट्रायंगल शेप आपको दिख रहा होगा, है ना। तो यहाँ पे ये महाराष्ट्र है, यहाँ पे कर्नाटक का पठार है, यहाँ तेलंगाना का पठार है। ये हिस्सा जो है, है ना, कौन सा, ये हिस्सा दंडकारण्य है। कभी कभी पूछ दिया था दंडकारण्य कितने राज्यों में विस्तृत है, तो दंडकारण्य तीन राज्यों में है। ओडिशा में, तो ओडिशा में जो कोरापुट और कालाहांडी ये जिले हैं उसमें है, छत्तीसगढ़ में बस्तर में, और आंध्र प्रदेश जो विशाखापत्तनम और श्रीकाकुलम में इसका विस्तार है। ओडिशा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश, ठीक है, ये दंडकारण्य। और यहीं पर अभी एक आंध्र प्रदेश में जगह खोजी गई है, इस जगह पर अनाद्रि है ना, जिसको आधिकारिक रूप से हनुमान जी की जन्मस्थली घोषित किया गया है, ठीक है। तो इसी जगह अंजनाद्रि, क्या है, अंजनाद्रि, ओके। ये हमारा दक्कन का पठार है, है ना। और ये, ये देखिए, ये दक्कन का पठार ये है, ठीक है, और ये हिस्सा जो है दक्कन ट्रैप कहलाता है। क्या कहलाता है, दक्कन ट्रैप कहलाता है। आगे देखते हैं, प्राचीन भारत जो प्रायद्वीपीय भारत है वो किसका भाग था, गोंडवाना लैंड का भाग था। कार्बोनिफेरस युग में क्या हुआ, गोंडवाना लैंड की बात हो रही, कार्बोनिफेरस युग में तो कार्बन आ रहा, तो कार्बन किसमें होता है, कोयले में, तो कोयले का निर्माण हुआ। दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी नदी के बेसिन बने। क्रिटेशियस युग में, है ना, क्रिटेशियस युग में दक्कनी ट्रैप का निर्माण हुआ, है ना। दक्कनी ट्रैप से क्या हुआ, यहाँ पे ज्वालामुखी उद्गार हुए। ज्वालामुखी उद्गार होंगे तो लावा निकलेगा, तो लावा से शैल और पठार बनेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जो विस्तार जो नर्मदा नदी होती है एक तरीके से दो भागों में बांटती है, तो नर्मदा का उत्तर हो गया, नर्मदा का दक्षिण हो गया। नर्मदा के उत्तर में ही मालवा पठार है, है ना, जो दो भूमि है, मध्यवर्ती उच्च भूमि। उच्च भूमि जो है पूर्व में बुंदेलखंड व बघेलखंड से मिल जाती है, और मालवा का पठार पश्चिम में चौड़ा है और पूर्व में सकरा है, ठीक है। तो ये दो भागों में बढ़ जाता है, छोटा नागपुर का पठार और ये जो उच्च भूमि है जो बुंदेलखंड और बघेलखंड का पठार हो गया। छोटा नागपुर का पठार कैसा, अग्रगंभीर पठार है। ये कहाँ कहाँ फैला है, है ना, तो झारखंड और पश्चिम बंगाल। छोटा नागपुर का पठार झारखंड और पश्चिम बंगाल में फैला हुआ है। झारखंड में रांची, हजारीबाग, संथाल परगना, पलामू, धनबाद, सिंहभूमि, ये सब इसकी क्या है, इन राज्यों में विस्तृत है। और पुरुलिया में, पश्चिम बंगाल में ये फैला हुआ है छोटा नागपुर का पठार, ठीक है। नर्मदा के दक्षिण में हमारा दक्कन का पठार पड़ जाता है। इसके उत्तर पूर्व में ये गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियाँ हैं, है ना, उत्तर पूर्व में, नर्मदा के दक्कन पठारों के उत्तर पूर्व में। तो काली मृदा, काली मृदा यहाँ बहुत पाई जाती है, बेसाल्ट लावा के अवक्षयन से बनी है, ठीक है। और इसके पूर्व में हमारी सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं, है ना, जो महादेव, मैकाल और कैमूर की पहाड़ियाँ, ये डिवाइड होती हैं यहाँ पे। उत्तर पर्वतीय प्रदेश है, ये लघु राकापोशी है, यहाँ पे नंगा पर्वत पड़ता है, ठीक है, और यहाँ पे नामचा बरवा आ जाएगा। ये जो हमारा है वाय हिमालय है, तो कराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश, इन चार श्रेणी में है। तो के के एल जैसे याद रखिएगा, कराकोरम, कैलाश, लद्दाख और जास्कर, ये उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण का क्रम है। आ, कुछ ऊंचे पर्वत देख लेते हैं हम लोग, है ना। तो <clears throat> अफ्रीका, अफ्रीका का ऊंचा पर्वत है किलिमंजारो, तंजानिया में पाया जाता है। उत्तरी अमेरिका में मैकिनले है। रूस तथा यूरोप की जो सीमा है वो अल्ब्रूस बनाता है, ठीक है। जूरा पर्वत का विस्तार जो फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सीमा तक है, ठीक है, फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सीमा बनाता है कौन, जूरा पर्वत। पर्वतों का सागर किसे कहा जाता है, ब्रिटिश कोलंबिया को कहा जाता है। स्पेन तथा फ्रांस के मध्य जो सीमा है वो पिरेनीज बनाती है। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ है भाई, ऑस्ट्रेलिया में। एपिनाइज पर्वत इटली में है। माउंट टिटलिस कहाँ है, माउंट टिटलिस तो स्विट्जरलैंड में, एपिनाइन इटली में, माउंट टिटलिस स्विट्जरलैंड में। ड्रांकेन्सबर्ग ये दक्षिण अफ्रीका का सर्वोच्च है, ठीक है। तो अफ्रीका का अगर सर्वोच्च पूछा जाए तो किलिमंजारो है जो तंजानिया में, दक्षिण अफ्रीका का सर्वोच्च है वो ड्रांकेन्सबर्ग। भारत का जो न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है वो कुट्टानाड है, केरल में है। पटकाई पहाड़ियाँ कहाँ कहाँ विस्तृत हैं, क्वेश्चन आया है, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड, ठीक है। असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में पटकाई, अरुणाचल नहीं इसमें, तो कभी कभी आ जाता है अरुणाचल को ऑप्शन में दे देंगे कि किसमें नहीं फैली हुई ना, तो अरुणाचल में नहीं है। तो पटकाई पहाड़ियाँ असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में फैली हुई। श्रीनगर को लेह से जोजिला दर्रा जोड़ता है, कौन सा दर्रा, जोजिला। लिग्नाइट कोयले का विशालतम भंडार कहाँ पाया जाएगा हमारा, तमिलनाडु में पाया जाएगा। कलोल, बारकोल, मेहसाना और नवग्राम, कलोल, बारकोल, मेहसाना और नवग्राम ये क्या है, तेल क्षेत्र है, कहाँ पाए जाएंगे, गुजरात में। अफ्रीका का सबसे ज़्यादा नगरीकृत देश कौन सा है, तो रीयूनियन है, पंचानवे परसेंट लोग यहाँ नगर क्षेत्र में रहते हैं।
<clears throat> देखिए वही आ गया है बाद में। कुछ जलवायु परिवर्तन पर सम्मेलन देख लेते हैं हम लोग। तो उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम मानव पर्यावरण सम्मेलन होता है। उन्नीस सौ उन्यासी में पहली वैश्विक जलवायु बैठक होती है। उन्नीस सौ अट्ठासी में जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आईपीसीसी का गठन कब होता है? 1988 में होता है और ये पहली रिपोर्ट अपनी 1990 में देता है। इसके बाद <clears throat> अंतर सरकारी समझौता कमेटी आईएनसी की पहली बैठक उन्नीस सौ इक्यानवे में होती है, उन्नीस सौ इक्यानवे में होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट रियो सम्मेलन रियो डी जेनेरियो में होता है, पृथ्वी सम्मेलन वसुंधरा सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। और इसी में जो ऊपर हम लोगों ने देखा अभी अंतर सरकारी समझौता कमेटी आईएनसी और आईपीसीसी, इन दोनों को अंगीकृत कर लिया जाता है। उन्नीस सौ पंचानवे में कॉप वन होगा, कहाँ पे होता है? बर्लिन में। बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉप वन कहाँ पे हुआ? बर्लिन में हुआ। उन्नीस सौ सत्तानवे में क्योटो प्रोटोकॉल अंगीकृत हुआ। ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, उन्नीस सौ सत्तानवे में क्योटो प्रोटोकॉल को अंगीकृत किया जाता है, लेकिन 2005 में जो मॉप वन की पहली बैठक होती है उसमें क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावी होता है। तो अंगीकृत उन्नीस सौ सत्तानवे यानी कि रियो प्लस फाइव में, और प्रभावी कब होता है? 2005 में। 2001 में माराकेश समझौता होता है, बाली रोड मैप अपनाया जाता है ये 2007 में। कोपेनहेगन समझौता 2009 में होता है। कानकुन समझौता, ठीक है, इसमें हरित जलवायु कोष बनाने में सहमति होती है, कानकुन समझौता 2010 में होता है। डरबन प्लेटफॉर्म 2011 में बनाया था। दोहा वार्ता बहुत इंपॉर्टेंट है, दोहा वार्ता ये क्योटो प्रोटोकॉल का दूसरा चरण है, 2012 में होती है दोहा वार्ता। 2013 में वार्सा सम्मेलन होता है, है ना, तो 1930 के स्तर से 18% जो कार्बन उत्सर्जन है उसको घटाने का लक्ष्य रखा गया वार्सा सम्मेलन में। 2014 में लीमा वार्ता होती है ना, लीमा शहर में वार्ता होती है 2014 में। अब यहाँ से थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है क्या, ये कॉप जो हाल के ही है ना, कुछ इंपॉर्टेंट है ये कॉप्स। तो कॉप 21 2015 में ये पेरिस में होता है, पेरिस समझौता भी इसे कहते हैं, 2015 में कॉप 21। माराकेश सम्मेलन 2016 में होता है। औद्योगिकरण से पूर्व के स्तर पर 2 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक पर वृद्धि नहीं होगी, है ना, उत्सर्जन की। तो 2016 माराकेश, 2015 पेरिस, 2017 कॉप 23 कहाँ होगा? बॉन जर्मनी में। 21-22 कॉप 23 बॉन जर्मनी में हुआ। कॉप 24 कहाँ हुआ? कटोविस पोलैंड में। कहाँ हुआ? कटोविस पोलैंड में हुआ। कॉप 25 2019 में मैड्रिड स्पेन में हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉप 2020 में कॉप 26 होना था, कहाँ पे होना था? ग्लासगो में होना था, स्कॉटलैंड में, लेकिन ये रद्द हो गया। अब ये 1 से 12 नवंबर 2021 के बीच में अभी होना है, तो वही होना है ग्लासगो स्कॉटलैंड में, ठीक है। कुछ औषधियाँ हैं, उनके लाभ देख लेते हैं। तो पशुओं के दर्द निवारक के रूप में डिक्लोफेनेक है ना, बीटा ब्लॉकर ये हृदयाघात तथा उच्च रक्तचाप से बचाव के लिए, एट्रोपिन ये तारा विस्फारण के लिए होती है, ब्राह्मी भी ये डायलेशन ऑफ प्यूपिल ये तारा विस्फारण के लिए होती है, आर्टिथर क्लोरोक्विन ये मलेरिया के लिए होती है, मार्फिन जो ली जाएगी है ना वो दर्द से बचने के लिए जाएगी, और जो हाइड्रोजन परऑक्साइड होता है वो मरहम पट्टी करने के काम आता है। वन्यजीव अभ्यारण्य कुछ इंपॉर्टेंट है तो शुक्ला फांटा ये कहाँ पर है? नेपाल में है, दाचीग्राम ये जम्मू कश्मीर में, केवला देवधाना पक्षी अभ्यारण्य ये राजस्थान में, नामदफा अरुणाचल में है, बांदीपुर कहाँ है? बहुत इंपॉर्टेंट कर्नाटक, पेरियार केरल में और लामजाओ मणिपुर में। लामजाओ कहाँ पर है? मणिपुर में है। तो ये कुल वन जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। Kyoto protocol, green Kyoto protocol होता क्या है भाई? U N F triple C के द्वारा है, ग्रीन हाउस गैसों के निकास को कम करने से संबंधित है, ठीक है। इसकी धारा 12 जो है उसमें सी डी एम यानी क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, स्वच्छ विकास युक्ति को अपनाया गया है। <coughs> सॉरी माफ़ी जाएंगे। इसकी जो व्यापारिक इकाई है वो सी ई आर है, ठीक है, सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन। एक सी ई आर यूनिट एक टन कार्बन डाइऑक्साइड को घटाने से प्राप्त होती है। पर्यावरण से संरक्षण से संबंधित एन जी ओज देख लेते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है U N REDD, reducing emission from deforestation and forest degradation, ठीक है। ये यू एन रेड है, सितंबर 2008 में बनी वनों में जो संचित कार्बन की मात्रा है उसका आर्थिक मूल्यांकन करने के लिए, विकासशील देशों को वनीकृत भूमि के उत्सर्जन की कटौती के लिए प्रोत्साहित करने के लिए। और अभी यू एन रेड प्लस आ गया है, वो क्या करता है? वनों के संरक्षण व टिकाऊ प्रबंधन पर केंद्रित है। ट्रैफिक क्या है भाई? तो trade related analysis of fauna and flora in commerce, सुनिश्चित करना कि वन पादपों और जंतुओं के व्यापार से प्रकृति संरक्षण को खतरा ना हो, है ना, ये ट्रैफिक है। The economic of inclusive of biodiversity UNEP के अंतर्गत कार्य करने वाली संस्था है टीब, ठीक है। इसका कार्यालय जो है जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में, जैव विविधता तथा पारितंत्र के आर्थिक लाभों के प्रति ध्यान आकर्षित करने के लिए, ठीक है। कुछ दिवस है देख लेते हैं। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च, विश्व हीमोफीलिया दिवस 17 अप्रैल, विश्व मलेरिया दिवस 25 अप्रैल, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल, विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल, विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल, विश्व क्षय रोग दिवस 24 मार्च, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च, विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च, विश्व जल दिवस 22 मार्च, अंबेडकर जयंती 14 अप्रैल और विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को। कुछ फल हैं उनके खाने योग्य भाग देख लेते हैं। गेहूं और मक्का का कैरियोप्सिस होता है जो भ्रूणपोष तथा भ्रूण यानी कि पूरा फल ही खाया जाता है।
काजू जो है ये नट का एक प्रकार होता है, इसमें बीजपत्र और मांसल पुष्पकंद खाए जाते हैं। सिंघाड़ा भी एक नट का प्रकार होता है, इसमें बीज खाया जाता है। इमली और मूंगफली लोमेंटम होता है है ना, एक प्रकार क्या होता है, लोमेंटम होता है। इसमें मध्य फल भित्ति भ्रूण खाया जाता है, या पूरी तरीके से बीज खाया जाता है, पूरा बीज। आम एक डूब होता है, ठीक है, क्या होता है, डूब होता है, अष्टिफल होता है, इसकी मांसल फल भित्ति खाई जाती है। नारियल भी एक डूब होता है, इसमें भ्रूण तथा भ्रूणपोष खाया जाता है। बेर भी एक डूब होता है, ठीक है, इसमें वाय तथा मध्य फल भित्ति खाई जाती है। याद रखिएगा बेर एक डूब होता है। अंगूर एक सरस फल यानी कि बेरी होता है, तो अंगूर सुपारी भी बेरी में आती है, है ना, इसमें भ्रूणपोष खाया जाता है। फल भित्ति और बीजांडासन अंगूर में खाए जाते हैं। अमरूद और बैंगन भी सरस फल यानी बेरी होते हैं, फल भित्ति और बीजांडासन खाया जाता है। सेब नाशपाती पोम में आते हैं, किसमें आते हैं, पोम में। मांसल पुष्पासन खाए जाते हैं। कटहल का सुरोसिस प्रकार होता है, और सहपत्र, परिदल पुंज और बीज, ये सभी कुछ खाते हैं ना हम लोग कटहल में, तो वही होता है। मध्यकाल में सातवीं शताब्दी में बात करें तो कश्मीर में कारकोट राजवंश यानी हिंदू वंश का शासन था। दुर्लभ वर्धन के शासनकाल में ह्वेन सांग ने, तो ह्वेन सांग ने कश्मीर की यात्रा कब करी, दुर्लभ वर्धन के शासनकाल में करी। ललितादित्य ने मार्तंड का सूर्य मंदिर बनवाया, भूतेश का शिव मंदिर बनवाया, परिहास केशव में विष्णु मंदिर बनवाया, ठीक है। नेपाल की स्थापना ठाकुरी वंश ने करी, राजा अंशुवर्मन थे। यहाँ पे ये शिव, भूतेश शिव मंदिर जो है भूतेश का ललितादित्य ने बनाया और परिहास केशव का विष्णु मंदिर बनवाया था, ठीक है। ठाकुरी वंश जो नेपाल में था उसकी स्थापना राजा अंशुवर्मन ने करी। असम जो भास्कर वर्मन, असम की स्थापना भास्कर वर्मन ने करी, म्लेच्छ राजा था या उस समय शासन था इनका, या ऐसा कहें तो ज़्यादा सही है। बंगाल की स्थापना 750 में भोपाल ने करी, जो पाल वंश का शासक था। हर्ष का समकालीन चालुक्य पुलकेशिन द्वितीय था। अरब आक्रमण के समय चालुक्य वंश में विजयादित्य और पल्लव में नरसिंह वर्मन द्वितीय का शासन अरब आक्रमण के समय में था। पैगंबर मोहम्मद साहब जो थे उनका जीवन चरित्र इब्न इशाक कहलाता है। कुछ पुस्तकें हैं इंपॉर्टेंट मध्यकालीन, तहकीक हिंद, ठीक है, तो तहकीक हिंद किसने लिखी? अल अलबरूनी ने अरबी में लिखी। ताजुल मासिर ये हसन निज़ामी ने लिखी काव्य अगद में। तबकात नासरी मिनहाज उस सिराज ने लिखी, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, तबकात ए नासरी मिनहाज उस सिराज ने लिखी थी, ठीक है। तारीख़ फ़िरोज़ शाही और फतवाए जहादारी ये बर्नी ने लिखी थी, फ़ारसी में लिखी थी। और तारीख़ फ़िरोज़ शाही, ठीक है, ये शम्स सिराज अफ़ीक ने भी लिखी थी, फ़ारसी में नहीं लिखी थी, ठीक है। फुतूहात फ़िरोज़ शाही ये फ़िरोज़ शाह की आत्मकथा है। तारीख़ मसूदी, तारीख़ सुबुक्तगीनी अबुल फजल और मोहम्मद बिन हुसैन अल बैहाकी ने मिलकर लिखी थी। तारीख़ मुबारक शाही, दोनों ऑप्शन में कुछ भी हो तो आप लगा सकते हो, बैहाकी या अबुल फजल। तारीख़ मुबारक शाही ये बिन सरहिंदी ने लिखी। रहला ये इब्न बतूता की किताब है, किसकी है? इब्न बतूता की किताब है। तारीख़ रसीदी ये मिर्ज़ा हैदर की है, कश्मीर का इतिहास लिखा गया। शाहनामा ये फिरदौसी की किताब है, शाहनामा फिरदौसी की किताब है। वसाया ये बर्नी ने लिखी, वसाया बर्नी ने लिखी। पद्मावत अखरावट आखिरी कलाम ये जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखी। याद रखिएगा शेरशाह का प्रमुख कवि था ये।
अमीर खुसरो की कुछ बुक्स हैं, किरान उस सदायन, मिफ्ताउल फतुह, आशिका, नूह सिपिर, तुगलकनामा, एजाज़ खुसरवी, ये अमीर खुसरो की है। भारत के लोग सबसे पहले मुसलमानों के संपर्क में कब आए? खलीफा उमर के समय में 636 के आसपास। दक्षिणापथ का ठोस स्तंभ किसे कहा जाता है? पुलकेशी राज अब निज नाश्रय को, नौसारी के अभिलेख में है इसका वर्णन। गजनी वंश जो यामिनी वंश था, तो अलप्तगीन संस्थापक था 933 से नौ फिर इसका पुत्र, किसका पुत्र था? इसहाक का। फिर ये बलक्तगीन आया, फिर पिराई आया, फिर सुबुक्तगीन आया। सुबुक्तगीन ने नौ सौ सत्तासी में भारत पे आक्रमण किया गजनवी से पहले। फिर महमूद गजनवी सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक, अभी डिफरेंस है याद रखिएगा, सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक था। इसकी और उपाधियां क्या थी? यमीनुद्दौला और अमीनुल मिल्लत, ठीक है, बगदाद के खलीफा अल कादिर ने दी थी। गजनवी के आक्रमण का जो पहला सामना है वो हिंदू शाही राजा ने किया था, जो जयपाल का था। अलबरूनी के अनुसार उस समय अंतज होते थे आठ वर्ग, इसमें लोहार शामिल नहीं होता था, लोहार शामिल नहीं किया जाता था। अंत्यज के नीचे कुछ निम्न वर्ग होते थे, जैसे हादी, डूम, चंडाल, भद्रहातु, ये होते थे। सोलहवां आक्रमण इन्होंने, इसने गजनवी ने सम्मान ज़्यादा दे दिया, गजनवी ने सोमनाथ पे किया। उत्तराधिकारी इसका मसूद था। अलाउद्दीन को जगत दाहक और जहाँ सोच की उपाधि दी और पहला शासक जिसे महान सुल्तान, याद रखिएगा वहाँ ऊपर सुल्तान की बात हुई थी, महान सुल्तान की उपाधि अलाउद्दीन ने की थी अस्सुलान अस-सुल्तान अल मुअज्जम नाम से, ठीक है। गोरी ग्यारह सौ अठहत्तर से उन्यासी में अनहिलवाड़ा पे आक्रमण करता है, मूला द्वितीय या भीम द्वितीय से हार जाता है। ग्यारह सौ इक्यानवे तराइन का पहला युद्ध हार जाता है, लेकिन ग्यारह सौ बानवे में वापसी करता है, तराइन का दूसरा युद्ध जीतता है और ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर यानी कि कन्नौज का युद्ध विजित होता है। कुछ अनुवाद देख लेते हैं। पंचतंत्र नौशीर खां फारसी में किया गया, कलीलाह दिमना अरबी में, किताबुल हिंद सचाऊ ने अंग्रेजी में किया, रजनीकांत शर्मा ने हिंदी में किया। तारीख फिरोज शाही इलियट ने, है ना, फतवाए जहदारी डाउसन ने, इन दोनों ने अंग्रेजी में की थी, ठीक है। शाहनामा का अनुवाद रजनीकांत शर्मा ने किया हिंदी में, तो रजनीकांत शर्मा ने शाहनामा का और किताबुल हिंद दोनों का हिंदी में अनुवाद किया। लीलावती, महाभारत, गीता, इन सब का अनुवाद फैजी ने किया फारसी में। और गीता तथा योग वशिष्ठ, बावन उपनिषदों का सिर्र अकबर, ये सब किसने लिखी? दारा शिकोह ने फारसी में। सिक्के देख लेते हैं। गजनवी ने घुड़सवार व नंदी वाले सिक्के चलाए पंजाब में। टकसाल का नाम संस्कृत में छपवाया। प्रचलित कौन सा सिक्का था? छप्पन गिरन का दिल्ली वाला। गोरी ने मोहम्मद बिन साम नाम से हिंदू देवताएं, देवी देवताओं युक्त सिक्के चलवाए। फिरोज शाह तुगलक ने आधा और बिख चलाया जो जीतल का पचास परसेंट होता था। बाबर ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शाहरुख चांदी का सिक्का, ठीक है। काबुल, ये बाबर ने चलवाया है ना, काबुल में चलवाया था। और बाबरी कंधार में कौन सा चलाया? बाबरी चलवाया। रुपया रुपकम ये शेरशाह सूरी ने चल, चलवाया, ये चांदी का सिक्का था, ठीक है। अशरफ सोने तांबे और इन सबके सब शेरशाह सूरी ने। इसके अलावा अधोला, पावला, दमड़ी, जीतल शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी ने किया था। कुछ कवियों की उपाधि देख लेते हैं। फिरदौसी को होमर की उपाधि दी गई है। बैहाकी को पूर्वी श्री पे, पेपियाट, ठीक है, पेपियर्स, सॉरी, पूर्वी श्री पेपियर्स की उपाधि बैहाकी को दी गई है, श्री पेपियर्स, ठीक है। और अमीर हसन को भारत का सादी कहा जाता था। अमीर हसन क्या कहा जाता था? भारत का सादी कहा जाता था। सिकंदर द्वितीय की उपाधि, देखिए दोनों में अंतर है, है ना। द्वितीय सिकंदर अभी आप लोग पढ़ेंगे, अलाउद्दीन खिलजी ने लिया था, और <clears throat> Sikandar सानी भी थी। सिकंदर द्वितीय की उपाधि 1205 में ख्वारिज्म शाह ने ली जब मोहम्मद गोरी को हराया था। बंगाल में तुर्क सत्ता की स्थापना अख्तियार खिलजी ने करी, अली मर्दान ने इसकी हत्या कर दी थी। ऐबक ने इल्तुतमिश तथा तमगाज रूमी को, है ना, इल्तुतमिश तथा तमगाज रूमी को एक लाख चीतल में दिल्ली में खरीदा था। पृथु का विद्रोह इल्तुतमिश के काल में हुआ था। पहला मकबरा बनाने का श्रेय इल्तुतमिश को ही जाता है। उसने अपने पुत्र नासरुद्दीन का बनवाया था, है ना, सुल्तानगढ़ी का मकबरा। अतारकिन दरवाजा इल्तुतमिश ने बनवाया था। रजिया को उपाधि उम्दुत उल निस्बा की दी गई थी। शमसी वंश का पांचवा और अंतिम शासक कौन था? नासरुद्दीन महमूद। हरे महल यानी कैसर रंज में बैठने वाला भी नासरुद्दीन महमूद था। बलबन को उलूग खां की उपाधि नासरुद्दीन ने ही दी थी, है ना, अभी बात हुई थी। बलबन का नाम बहाउद्दीन था। लौह व रक्त की इसने नीति अपनाई थी। सुल्तान के दास का पहला विद्रोह बारह सौ उन्यासी में तुगरिल ने किया था बलबन के विरुद्ध। शहीद आजम शहजादा मोहम्मद को कहा जाता था, जो बलबन का पुत्र था। अलाउद्दीन फिरोज खिलजी की उपाधि शाइस्ता खां, है ना, तो ये किसने दी थी? कैकुबाद ने दी थी। कैकुबाद ने अलाउद्दीन फिरोज खिलजी को शाइस्ता खां की उपाधि दी थी। मंगोल सरदार जिसको बेटा कहा अलाउद्दीन खिलजी ने, अब्दुल्ला कहा। दिल्ली का पहला शासक जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया, मुबारक शाह खिलजी। पैगंबर का सेनापति अपने कौन कहता था? नसरुद्दीन खुसरो शाह कहता था। शेर खां की उपाधि, अच्छा अब शेर शाह सूरी के बारे में बात कर लेते हैं। शेर खां की उपाधि बहार खां लोहानी ने दी थी। शेर ए अफगान की उपाधि अली कुली खान ने दी थी, याद रखिएगा, अली कुली खान ने शेर अफगान की उपाधि दी। शेर खां की उपाधि बहार खां लोधानी लोहानी दी। हुमायूं को जब चौसा के युद्ध में हरा देता है उसके बाद ही शेरशाह की उपाधि धारण करता है। पाटलिपुत्र को पटना नाम भी शेरशाह सूरी ने दिया था, ठीक है। जो हेमू था, हेमराज, वो मोहम्मद आदिल शाह का मुख्यमंत्री था। आईने अकबरी, ये अकबरनामा जो है अबुल फजल ने जो लिखी थी उसकी आत्मा कही जाती है। सुरजन खां एक थे, तो अकबर ने तवारा बजाने की छूट दे रखी थी। कविराज राजा ये बीरबल की उपाधियाँ थी। शालीमार, निशात बाग ये नूरजहाँ की उपाधि थी, है ना, उपाधि थी और इन्होंने निर्माण भी करवाया था। खुर्रम शाहजहाँ, खुर्रम को शाहजहाँ की उपाधि कब मिली? जब इसने अहमदनगर यानी दक्षिण को विजित कर लिया। राजधानी आगरा से दिल्ली भी शाहजहाँ लाया था और इसका समय द्वितीय स्वर्णकाल कहलाता था। लेकिन चित्रकला का अगर स्वर्णकाल कहा जाए या टॉप पे कब थी, तो जहांगीर के समय में थी।
ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में देख लेते हैं। अली गुरशाब्स इसका नाम था, उपाधि द्वितीय सिकंदर, अभी आ गई ना बात, वहाँ सिकंदर द्वितीय था या द्वितीय सिकंदर, तो ये सिकंदर सानी की, ठीक है। तो जनता का चरवाहा, विश्व का सुल्तान अमीर खुसरो इसको कहता था। लाल महल, बलबन ने लाल महल बनवाया था, उसमें ये सिंहासन पर बैठा था। सिद्दी मौला जलालुद्दीन के समय और हाजी मौला अलाउद्दीन के समय था, इन दोनों का विद्रोह हुआ था। याद रखिएगा, सिद्दी मौला जलालुद्दीन खिलजी, हाजी मौला अलाउद्दीन खिलजी के समय में हुआ था। मद्य निषेध करने वाला पहला सुल्तान सोमनाथ मंदिर का निर्माण जीर्णोद्धार इसके समय में कुमारपाल ने कराया था। मलिक काफूर एक हिंदू हिजड़ा दास था, जिसका नाम क्या था? नुसरत खां, ठीक है। पहला जौहर का उल्लेख किसने किया? अमीर खुसरो ने किया है। याद रखिएगा, पहले जौहर का उल्लेख अमीर खुसरो ने किया, जो हम्मीर देव की पटरानी रंग देवी थी, है ना, उनके जौहर का उल्लेख किया था। और पहला जौहर देखा किसने? तो जो देखा वो राणा रतन सिंह, जो गुहलोत वंश का था, उनकी रानियों का देखा। चित्तौड़ को खिजराबाद, है ना, मैं चेंज कर दिया था, और गोरा बादल उस समय थे। दक्षिण भारत की जो स्थिति थी, तो महाराष्ट्र में क्या था? यादव का वंश था, राजधानी देवगिरी थी। तेलंगाना में काकतीय वंश था, प्रतापरुद्रदेव, राज राजधानी जो है वारंगल थी। तेलंगाना क्या थी? वारंगल थी। होयसल के शासक वीर बल्लाल तृतीय थे, राजधानी द्वार समुद्र थी। और मालाबार में पांड्य शासकों का राज था, शासक उस समय कुलशेखर था, राजधानी मदुरई थी। सिर्फ मालाबार के जो पांड्य शासक था, है ना, कुलशेखर, इसने अलाउद्दीन की प्रभुसत्ता स्वीकार नहीं करी थी। विश्व का खान जूना खान को कहा गया, है ना, किसको कहा गया? जूना खान को कहा गया। 1324 में राजमुंद्री अभिलेख में जूना खान अपने वही मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। जजिया कर के बारे में बात करें तो पहला शासक जो जजिया कर लगाता है वो कासिम था। ब्राह्मण, यहूदी तथा ईसाइयों पर पहला लगाने वाला कौन था? फिरोज शाह तुगलक था। पहला शासक जिसने इसको समाप्त किया अकबर था। अंतिम रूप से किसने समाप्त किया? मोहम्मद शाह ने समाप्त किया, ठीक है। उसके बाद फिर से औरंगजेब ने लगा दिया था, है ना, अकबर के बाद, तो अंतिम रूप से मोहम्मद शाह ने समाप्त किया। खराज क्या होता है? तो खराज भूमिकर होता है भाई, एक बटे तीन से एक बटे दो भाग। जकात मुस्लिमों से लिया जाता था टू पॉइंट फाइव परसेंट या वन बाई फोर्टी। जजिया गैर मुस्लिम से लिया जाता था, ठीक है। खुम्स क्या होता था? युद्ध में लूट का माल, है ना, तो एक बटे पाँच खजाना में जमा हो जाता तो चार बटे पाँच सैनिकों को मिल जाता। अलाउद्दीन खिलजी ने अपोजिट कर दिया था इसका। शर्ब क्या होता था? जलकर होता था, एक बटे दस भाग। <clears throat> कुछ युद्ध है, इंपॉर्टेंट है। युद्ध का युद्ध 1211 में होता है, आराम शाह और इल्तुतमिश के बीच में, इल्तुतमिश जीत जाता है। तराइन का पहला गोरी वर्सेस पृथ्वीराज तृतीय राय पिथौरा, तो गोरी हार जाता है। फिर ये ग्यारह सौ बानवे होता है, गोरी जीत जाता है। तीसरा याद रखिएगा, तराइन का तीसरा युद्ध, ठीक है, बारह सौ पंद्रह सोलह में यलदौज और इल्तुतमिश के बीच में होता है, ठीक है, जिसमें इल्तुतमिश जीत जाता है, तराइन का तीसरा युद्ध। सरेपुल का युद्ध 1502 में होता है, बाबर और शैबानी खान के बीच में, बाबर हार जाता है।
चौसा का युद्ध छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस होता, हुमायूं वर्सेस शेर खां, शेर खां जीत जाता है। कन्नौज का युद्ध सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस में होता है, हुमायूं वर्सेस शेर खां, शेर खां जीत जाता है। मच्छीवाड़ा का युद्ध, ठीक है, सॉरी कन्नौज बिलग्राम को चौसा, मच्छीवाड़ा का युद्ध मई पंद्रह सौ पचपन में होता है, हुमायूं और अफगानों के बीच, इसमें हुमायूं की जीत हो जाती है। सरहिंद का युद्ध हुमायूं और सिकंदर सूर के बीच में होता है। सरहिंद का युद्ध पंद्रह सौ पचपन में, मच्छीवाड़ा पंद्रह सौ पचपन, सरहिंद का युद्ध पंद्रह सौ पचपन। डेट आती है तो पहले मच्छीवाड़ा होता है, फिर सरहिंद का होता है। पानीपत का दूसरा युद्ध पंद्रह सौ छप्पन में होता है अकबर और हेमू के बीच में। भारत से बाहर मकबरे किसके हैं? तो बाबर का भारत से बाहर मकबरा है, जहांगीर का है और बहादुर शाह जफर का। तो इन तीन शासकों, बाबर, जहांगीर, बाबर, जहांगीर और बहादुर शाह जफर। संत काल का अकबर किसे कहा जाता है? फिरोज शाह तुगलक को कहा जाता है। ठीक है, एकमात्र शिया वंश सैयद वंश है। प्रथम अफगान राज किसका था? तो लोधी वंश का था। दिल्ली सल्तनत के सभी शासकों में सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला शासक कौन था? बहलोल लोधी, है ना। सबसे ज़्यादा वंश तो चला हमारा तुगलक वंश, लेकिन सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला शासक बहलोल लोधी था दिल्ली सल्तनत में। आगरा की स्थापना सिकंदर लोधी ने करी थी पंद्रह सौ चार में, पंद्रह सौ छः में राजधानी बनाई थी, पंद्रह सौ चार में स्थापना करी, पंद्रह सौ छः में राजधानी बनाई। प्रथम सुल्तान जो युद्ध भूमि में मारा गया तो इब्राहिम लोधी। बाबर का जन्म फरगना में हुआ, अंदिजन में, अफगानिस्तान में है ये, चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी को। आत्मकथा इसकी क्या है? तो जो कि बाबरी तुर्की में या बाबरनामा। इसके अलावा इसका फ़ारसी में अनुवाद पाइंदा खान ने करवाया था, ठीक है। दीवान के रूप में तुर्की में अनुवाद कराया गया, ख़त बाबरी रसाले उसके नाम से करवाया गया। अंग्रेजी में इसका लीडर ने अनुवाद करा, ठीक है। पाइंदा खां जो फ़ारसी में अनुवाद हुआ पाइंदा खां के नाम से, तो अब्दुल रहीम खान खान ने करवाया था। फ़ारसी में अंग्रेजी में अर्स्किन और एल्डिंग ने कराया था फ़ारसी से, ठीक है, फ़ारसी से अंग्रेजी में, है ना। तुर्की से अंग्रेजी में लीडर ने कराया, याद रखिएगा, तुर्की से अंग्रेजी में लीडर ने कराया, जबकि फ़ारसी से, ठीक है, अंग्रेजी में अर्स्किन और एल्किन ने कराया। तुर्की में मिसेज बेवरिज ने कराया, ठीक है। मुबैयान नामक पदशैली का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस पदशैली का विकास किया? तो मुबैयान नामक पदशैली का विकास किया था। पानीपत का पहला युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस छब्बीस को होता है इब्राहिम लोदी के साथ, और इसमें बाबर जीत जाता है, कलंदर का उपाधि धारण करता है। खानवा के युद्ध छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस लगातार चार युद्ध हैं। खानवा के युद्ध सत्ताईस में होता है, पंद्रह सत्ताईस राणा सांगा से होता है, जीत जाता है, गाजी की उपाधि धारण करता है। चंदेरी के युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में मेदिनी राय के साथ होता है। चंदनी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, दो पुत्रियां थीं, उसकी शादी दोनों पुत्रियों की एक हुमायूं से कर देता है, एक कामरान से कर देता है मेदिनी राय। घाघरा के युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में होता है, अफगानों से होता है। ये युद्ध जल और थल दोनों में लड़ा जाता है, ठीक है। घाघरा के जल और थल दोनों में लड़ा जाता है, इसमें जीत जाता है। तोप और बंदूकों का पहली बार प्रयोग बाबर करता है 1519 में, जब इसने बाजौर पर आक्रमण किया था, ठीक है। हुमायूं नामा किसने लिखी? गुलबदन बेगम ने लिखी है। किसने? गुलबदन बेगम ने। बाबर की पुत्री थी। हुमायूं के जो शिक्षक थे वो मसीह अल्दीन रुहल्ला और मौलाना इलियास थे, ठीक है। मसीह अल्दीन रुहल्ला और मौलाना इलियास थे। इनकी माता कौन थी? माहम बेगम। 1636 में शाहजहां ने सिजदा प्रथा को समाप्त करके चहार तस्लीम को शुरू किया। तो सिजदा प्रथा समाप्त किसने करी थी? शाहजहां ने। शुरू किया गया चहार तस्लीम। महाकविराय की उपाधि किसको मिली थी? जगन्नाथ को। पर्वत देख लेते हैं। <clears throat> तो संपीड़न की शक्तियों द्वारा निर्मित जो सर्वाधिक ऊंचे और विस्तृत पर्वत होते हैं, है ना। तो यहाँ पर विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी दक्षिण अमेरिका में एंडीज है, बहत्तर सौ किलोमीटर। इसका सर्वोच्च बिंदु एंडीज का क्या है? एकांकागुआ है। रॉकी इसके बाद दूसरी उत्तरी अमेरिका का, इसका सर्वोच्च बिंदु माउंट एल्बर्ट है। एंडीज का सर्वोच्च बिंदु एकांकागुआ, रॉकी का सर्वोच्च बिंदु माउंट एल्बर्ट। हिमालय माउंट एवरेस्ट, ठीक है, सागर माथा भी जिसको कहते हैं हम लोग, हिमालय का सबसे ऊंचा बिंदु। आल्पस, मध्य यूरोप की सबसे बड़ी पर्वतमाला पूछ दी जाए तो भाई आल्पस लगा देना। सर्वोच्च बिंदु इसका माउंट ब्लैंक है। राइन नदी यहीं से निकलती है। इसका विस्तार देखो फ्रांस, ऑस्ट्रिया, जर्मनी और स्विट्ज़रलैंड, आल्पस, आल्पस का विस्तार इतनी जगहों पर है। दक्षिणी आल्पस न्यूजीलैंड में है ना। दक्षिणी आल्पस की जो सर्वोच्च बिंदु, जो बिंदु है, पॉइंट है, माउंट कुक है। एटलस ये अफ्रीका महाद्वीप में है, मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया में फैला हुआ एटलस, ठीक है। ब्लॉक क्या होते हैं? तो ये सारे जो पर्वत हम लोग पढ़ रहे थे ये वलित पर्वत थे। Andes, Rocky, Himalaya, Alps, Atlas, ये वलित थे। ब्लॉक यानी अवरोधी पर्वत, ये तनाव खिंचाव की शक्तियों के कारण भ्रंश और दरारें बन जाती हैं, तो इनका निर्माण होता है। सबसे ऊंचा ब्लॉक पर्वत बहुत इंपॉर्टेंट, सिएरा नेवादा कहाँ है? कैलिफोर्निया में है, कैलिफोर्निया यूएसए में। वासाज रेंज ये यूएसए में है, ठीक है। वासजेस ब्लॉक पर्वत फ्रांस में। ब्लैक फॉरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट, ये जर्मनी में। साल्ट रेंज ये भी एक ब्लॉक या अवरोधी पर्वत है पाकिस्तान। गुम्बदाकार पर्वत क्या होते हैं? जो ज्वालामुखी क्रिया एवं स्थल के उभार के कारण बन जाते हैं। सिंसिनाती उभार, ब्लैक हिल्स और बिग हॉर्न्स। सिंसिनाती उभार, ब्लैक हिल्स और बिग हॉर्न्स ये यूएसए में है, ठीक है। इसके अलावा फ्यूजियामा जापान में और कोटोपैक्सी इक्वाडोर में, ठीक, कोटोपैक्सी इक्वाडोर में। <clears throat> मिश्रित और जटिल पर्वत क्या होते हैं? बनावट संबंधी जटिलताएं होती हैं, जैसे सेरा नेवादा हो गया, एनाकोंडा श्रेणी हो गई। अवशिष्ट पर्वत क्या होते हैं? ये अपरदन द्वारा प्राथमिक पर्वतों का घर्षण है ना। अवशिष्ट पर्वतों में ही अरावली आता है, सबसे पुराना है ना। यूरोप में पेनाइन पर्वत आता है, अमेरिका में अल्पेशियन आता है, है ना। तो ये अवशिष्ट पर्वतों की श्रेणी में आते हैं। अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत किलिमंजारो, ठीक है, जो कहाँ पड़ता है? तंजानिया में। उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत मैकिनले। रूस तथा यूरोप का सबसे ऊंचा पर्वत अल्ब्रूस। जूरा पर्वत का विस्तार अभी पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं, फ्रांस तथा स्विट्जरलैंड की सीमा में, ठीक है, तो अभी पीछे हम लोग कर चुके हैं।
यूरोपीय कंपनी को भारत में आगमन देख लेते हैं तो क्रम देखिए भाई, पुर्तगाली पहले आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, फिर डेन आए, फिर फ्रांसीसी आए। पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेन, फ्रांसीसी। कंपनियों में बस अंग्रेज पहले कर दो, डच बाद में कर दो, ठीक है। तो कंपनी चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगालियों की बनी, सोलह सौ दो में डच की बनी, सोलह सौ में अंग्रेजों की बनी, सोलह सौ सोलह में डेन की बनी, सोलह सौ चौंसठ में फ्रांसीसियों की बनी, ठीक है। पहली फैक्ट्री पुर्तगालियों की कोचीन में पंद्रह सौ तीन में, डचों की मसूलीपट्टनम में सोलह सौ पाँच में, अंग्रेजों की भी मसूलीपट्टनम में सोलह सौ ग्यारह में। ट्रैंकोवर जो तमिलनाडु में है उसमें डेन ने अपनी सबसे पहले फैक्ट्री बनाई और सूरत में सोलह सौ अड़सठ में सबसे पहले फैक्ट्री फ्रांसीसियों ने बनाई। पंद्रह सौ तीस में राजधानी जो है गोवा को, पंद्रह सौ दस में गोवा जीता पुर्तगालियों ने, ठीक है। पंद्रह सौ तीस में राजधानी बनवाई। चावल पंद्रह सौ इकतीस में, दीव पंद्रह सौ बत्तीस में, सालसेट तथा बेसिन पंद्रह सौ छत्तीस में। जबकि डचों ने सोलह सौ दस में पुलिकट को जीता, सोलह सौ सोलह में सूरत में फैक्ट्री खोली, करिकाल में सोलह सौ पैंतालीस में। अंग्रेजों ने सूरत में सोलह सौ तेरह में, बालासोर और हरिपुरा में सोलह सौ तैंतीस में, फोर्ट सेंट जॉर्ज बहुत इंपॉर्टेंट है सोलह सौ उनतालीस में, और आपका बम्बई सोलह सौ अड़सठ में जो दहेज में मिला था, हुगली सोलह सौ इक्यावन। फ्रांसीसियों ने मसूलीपट्टनम में सोलह सौ उनहत्तर में, सैन थोमे में सोलह सौ इकहत्तर और पांडिचेरी में सोलह सौ तिहत्तर, चंद्रनगर में सोलह सौ नब्बे से सोलह सौ बावन। सत्रह सौ साठ में भैया ये बहुत याद रखिएगा, वांडीवाश युद्ध हुआ, फ्रांसीसी अंग्रेजों से हार गए सत्रह सौ साठ में। प्रकाश क्या होता है? ऊर्जा का एक रूप होता है, सीधी रेखा में चलता है, डुअल नेचर का होता है, तरंग और कण दोनों दिखाता है, अनुप्रस्थ तरंग होती है ये, सबसे ज़्यादा चाल निर्वात में होती है प्रकाश की तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड। अपवर्तनांक जो होता है mu equal to C upon V, C प्रकाश की चाल होती है कहाँ? निर्वात में, और माध्यम में प्रकाश की चाल वी होती है। अपवर्तन के कारण क्या होता है? चाल बदल जाएगी, तरंग दैर्ध्य बदल जाएगी, तीव्रता बदल जाएगी, क्या नहीं बदलेगा? आवृत्ति नहीं बदलेगी। तारों का टिमटिमाना, जल में डूबी छड़ का तिरछा दिखना, ये सब किसके कारण होता है भाई? अपवर्तन के कारण होता है। याद रखिएगा पानी का अपवर्तनांक 1.33 और कांच का अपवर्तनांक 1.50 होता है। वर्ण विक्षेपण का कारण क्या है? प्रकाश का रंगों में बढ़ जाना वर्ण विक्षेपण कहलाता है। जो रंग है, है ना, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जाता है। जो रंग है तो न्यूनतम आवृत्ति किसकी होती है? लाल रंग की। न्यूनतम आवृत्ति लाल रंग की, सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य लाल रंग की, ठीक है। बैगनी की सबसे ज़्यादा आवृत्ति और न्यूनतम तरंग दैर्घ्य, ठीक है। तो रेड की, तो रेड की तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा, तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होगी तो आवृत्ति कम होगी। Nu equal to C upon lambda. परावर्तन के लिए जो उत्तम परावर्तक होता है वो क्या होता है? रजत धातु होती है, सिल्वर होती है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन आपतन कोण के लिए अपवर्तन कोण 90 डिग्री होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए। ऑप्टिकल फाइबर जो कटा हीरा चमकता है इन सब में। समतल दर्पण में अगर आप अपना प्रतिबिंब देखेंगे तो आभासी दिखेगा, सीधा दिखेगा, वस्तु के आकार के बराबर दिखेगा। पूरी लंबाई का प्रतिबिंब बनने के लिए वस्तु की जो लंबाई है वो आधी होनी चाहिए दर्पण की लंबाई के, ए सॉरी, दर्पण की लंबाई वस्तु की लंबाई की आधी होनी चाहिए, दर्पण की लंबाई आधी है ना। अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ होता है भाई? तो दंत चिकित्सक द्वारा टॉर्च में, हेडलाइट में, गाड़ियों के हेडलाइट में, सर्च लाइट में, दाढ़ी बनाने वाले दर्पण में। लेकिन जो साइड मिरर होता है कार का, कार की जो हेडलाइट होती है उसमें तो अवतल दर्पण, लेकिन जो साइड मिरर होता है उसमें उत्तल दर्पण। उत्तल लेंस का प्रयोग ये अभिसारी होता है, कन्वर्जेंस होता है, दूरदर्शी दोष में होता है जब पास की वस्तु ना दिखाई पड़े स्पष्ट। अवतल लेंस ये डाइवर्जिंग लेंस होता है, अपसारी होता है निकटदर्शी दोष में जब दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखती है तब इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये पूरा था, एक क्विक रिवीजन था जो हम लोगों ने आज देखा। आ, किसी भी परीक्षा से पहले आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए, आपको इस पूरे वीडियो से कम से कम आ, इससे संबंधित पंद्रह से बीस क्वेश्चन आसानी से मिल जाएंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं आने वाले पेपर्स के लिए। धन्यवाद।